नमस्कार दोस्तों, डिजिट हिंदी में आपका स्वागत है और आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टॉप 5 लैपटॉप्स के बारे में जिन्हें आप खरीद सकते हैं। पांचवें नंबर पर है माइक्रोसॉफ्ट का सरफेस लैपटॉप। माना कि इस लैपटॉप में पिछले साल का seventh generation Intel core i five C P U है, लेकिन आज भी इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। इस लैपटॉप में आठ जी बी की रैम है और इंटेल का integrated six twenty ultra H D graphic card है। आप इस लैपटॉप पर वीडियो गेम्स तो नहीं खेल सकते, लेकिन आप इस पर काफ़ी सारी वेब ब्राउजिंग और डॉक्यूमेंट एडिटिंग कर सकते हैं। इस लैपटॉप में आपको एक क्लीन स्लेट लाइक फिनिश देखने को मिलती है बाहर की तरफ और अंदर एक सॉफ्ट टच पैड दिया गया है। मैकबुक एयर की तरह आप इस लैपटॉप को एक फिंगर से ओपन कर सकते हैं, लेकिन सरफेस लैपटॉप में आपको विंडोज़ 10 मिलेगा एस मोड के साथ। इसका मतलब जितनी भी ऐप्स आपको इंस्टॉल करनी है वो सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से ही हो पाएंगी। चौथे नंबर पर है HP का स्पेक्टर X360। ये HP का लाइटेस्ट और शार्पेस्ट लैपटॉप मॉडल है और ये सबसे पहले 2016 में लॉन्च हुआ था। HP स्पेक्ट्र X360 इसी साल कुछ महीनों पहले लॉन्च हुआ था। इस लैपटॉप में eighth generation Intel core i seven C P U है और सोलह जी बी की D D R four RAM है। स्टोरेज की बात करें तो इस लैपटॉप में पाँच सौ बारह जी बी की P C I E based S S D है। ये एस एस डी लैपटॉप्स के लिए वन ऑफ द फास्टेस्ट है। ग्राफिक्स की बात करें तो आपको मिलता है इंटीग्रेटेड इंटेल जी पी यू, इसका मतलब गेमिंग आप इस लैपटॉप पर नहीं कर पाएंगे। इस लैपटॉप में 13.3 इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले है, जिसे आप 360 डिग्री तक फोल्ड करके इस लैपटॉप को एक टैबलेट की तरह यूज कर सकते हैं। और इसका मतलब ये भी है कि आप इस लैपटॉप पर HP Active Pen को भी यूज कर सकते हैं। इस लैपटॉप के लुक्स काफी प्रीमियम है, ये काफी पोर्टेबल है और इसकी स्पीड काफी अच्छी है। तीसरे नंबर पर है डेल XPS 13, जो ओरिजिनली 2012 में CES में लॉन्च हुआ था और तब से लेकर अब तक ये काफ़ी अच्छे वेरिएंट्स में लॉन्च हो रहा है। इस वक्त जिस वेरिएंट की हम बात कर रहे हैं उसमें है eighth generation Intel core i seven C P U और सोलह जी बी की L P D D R three RAM. Storage है पाँच सौ बारह जी बी की P C I based solid state drive. और Dell XPS Thunderbolt 3 devices जैसे कि एक एक्सटर्नल फोर के मॉनिटर को सपोर्ट करता है, लेकिन इसका जी पी यू एक इंटीग्रेटेड इंटेल यूनिट है। डेल XPS परफॉर्मेंस के मामले में काफ़ी अच्छा है और आप इस लैपटॉप पर काफ़ी देर तक काम कर सकते हैं, लेकिन इसके वेब कैमरा की पोजीशन अच्छी नहीं है क्योंकि इसका वेब कैमरा डिस्प्ले के नीचे दिया गया है। लेकिन बैटरी लाइफ की बात करें तो बाकी थिन एंड लाइट लैपटॉप्स के कंपैरिजन में डेल XPS की बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी है। इस लैपटॉप की थिकनेस है 11.6 मिलीमीटर और इसका वेट है 1.21 किलोस। दूसरे नंबर पर है लेनोवो का आईडियापेड 530S।
जो एक मेन स्ट्रीम लैपटॉप होने के साथ एक थिन एंड लाइट लैपटॉप भी है। और ऐसा इसलिए क्योंकि इस लैपटॉप के जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो एक मेन स्ट्रीम लैपटॉप के जैसे हैं। इस लैपटॉप में 14 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है जिसमें मैट फिनिश दी गई है और इस लैपटॉप का वजन है 1.49 किलोस। इस लैपटॉप के अंदर मौजूद है Intel Core i5 CPU, आठ जीबी की रैम और दो सौ छप्पन जीबी की PCI based solid state drive. इसका मतलब आप इस लैपटॉप पर स्प्रेडशीट्स, ब्राउजिंग और बाकी सारी ऐप्स को काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। डेल XPS 13 और HP स्पेक्ट्र X360 के कंपैरिजन में आइडियापैड 530S में आपको मिलता है Nvidia GeForce MX 150 graphic card जिसमें दो जीबी की वीडियो रैम है। इसका मतलब आप इस लैपटॉप पर गेमिंग कर सकते हैं और फोटोशॉप जैसी हैवी ऐप को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस लैपटॉप की बैटरी उतनी अच्छी नहीं है। और सबसे पहले नंबर पर है असूस का ज़ेनबुक प्रो, जिसमें बहुत ही बढ़िया फीचर्स हैं। इस लैपटॉप में eighth generation Intel Core i nine CPU है, सोलह जीबी की रैम है, एक बड़ी one terabyte PCI based solid state SSD है और ग्राफिक्स के लिए Nvidia GeForce GTX 1050 Ti GPU है, चार जीबी की DDR5 video RAM के साथ। इसका मतलब चाहे वो वेब ब्राउजिंग हो, चाहे वो इमेज या वीडियो एडिटिंग हो या फिर वीडियो गेमिंग हो, आपको किसी भी समय कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। मेट्रो लास्ट लाइट और डूम जैसे गेम्स को आप हैवी ग्राफिक्स पर बिना किसी प्रॉब्लम के खेल सकते हैं। इस लैपटॉप में एक यूनिक और इनोवेटिव स्क्रीन पैड फीचर है, जिसका मतलब है कि इसके टच पैड में एक डिस्प्ले दिया गया है, जिसकी मदद से आप ऐप स्पेसिफिक फंक्शंस जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में रोज ऐड करना या फिर यूट्यूब पर वीडियो प्लेबैक को कंट्रोल करना, ऐसे फीचर्स को आप यूज़ कर सकते हैं इसके स्क्रीन पैड फीचर की मदद से। तो कैसी लगी आपको ये लिस्ट हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और डिजिट हिंदी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।